नमस्कार, मैं हूं शुभी और आप देख रहे हैं News4Nation. बात करें राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तो इस वक्त पूरे साढ़े तीन महीने बाद एक बार फिर से वो राजनीति में सक्रिय तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उनकी तबीयत में कोई खास सुधार नहीं देखने को मिला है। इतना ही नहीं, उनके बेटे नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने इस बात की भी जानकारी दी कि अहले सुबह चार बजे उनकी तबीयत काफी ज्यादा बिगड़ गई थी। जी हां, उनका ऑक्सीजन लेवल अस्सी से पचासी के बीच चला गया था। साथ ही साथ किडनी में पानी का लेवल भी पहले से ज्यादा बढ़ गया। अब ऐसे में जाहिर सी बात है, ये चिंता का विषय है। इससे पहले एम्स के डॉक्टर्स की सलाह पर उन्हें रिहा तो कर दिया गया, वहां से शिफ्ट करा दिया गया, लेकिन डॉक्टर्स की माने तो उनका कहना है कि जिस तरीके से एम्स में कोरोना की स्थिति ठीक नहीं थी, लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों में इजाफा हो रहा था, ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को वहां पर रखना सुरक्षित नहीं था और इसीलिए उन्हें उनकी बेटी यानी कि मीसा भारती के आवास पर रखा गया है। लेकिन इन सब के बीच राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अठारह तरह की गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं। अलग-अलग बीमारियों से अलग-अलग तरह की परेशानियां उनके शरीर में आती है और यही वजह है कि अहले सुबह चार बजे उनकी तबीयत और भी ज्यादा बिगड़ गई, ऑक्सीजन लेवल तक कम हो गया, साथ ही साथ किडनी में पानी का लेवल भी बढ़ गया। अब यही वजह रही है कि आज दो बजे से उनकी तमाम जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं, जो प्रत्याशी हारे हुए हैं, साथ ही साथ विधायक, उनके साथ बातचीत होनी थी, मीटिंग होनी थी। मीटिंग में वो शामिल तो हुए, लेकिन जिस तरह की उत्सुकता पार्टी के कार्यकर्ताओं में देखने को मिल रही थी, जिस तरह की, अ, उत्साह के साथ वो ये चाह रहे थे कि उनके आलाकमान के द्वारा कई सारी बातें कही जाए, उनके बात, बातों को सुनने के लिए पूरी तरीके से तमाम जो कार्यकर्ता हैं, प्रत्याशी हैं, वो तत्पर थे। लेकिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपनी नासाज तबीयत की वजह से दो लाइनों में ही उन्होंने अपनी बात पूरी कर दी। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि bihar में स्थिति अभी ठीक नहीं, कोरोना से सभी लोग जूझ रहे हैं, ऐसे में आप सभी से यही कहूंगा कि आप सरकार की मदद करें, साथ ही साथ जो भी आपसे प्रयास हो सकता है वो जरूर करें और लोगों तक अपनी मदद को जरूर पहुंचाएं। आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चारा घोटाले के चार मामलों में जमानत भी मिली है, लेकिन फिलहाल अपनी बेटी के आवास पर वो पूरी सतर्कता और सुरक्षा के साथ तो रह रहे, लेकिन उनकी तबीयत में कुछ खास सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आने वाले वक्त में उनकी सेहत की यही हालत बनी रही तो शायद एक बार फिर से उन्हें एम्स में शिफ्ट होना पड़ेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।